अगर आपके पास अभी तक यूएसए का अकाउंट नहीं है और आप चाहते हैं कि आप अपने मोबाइल पे यूएसए की एक वेरीफाइड आईडी क्रिएट करें तो ये वीडियो आपके लिए है। आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि आपने अपने मोबाइल को यूज करते हुए उसके ऊपर फेसबुक का यूएसए बेस्ड अकाउंट कैसे बनाना है और उसके बेनिफिट्स आपको क्या क्या होंगे। जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान में फेसबुक मोनेटाइजेशन ऑन नहीं है, तो उसके लिए हमें एक फेसबुक की एलिजिबल कंट्री की आईडी चाहिए होती है। तो यूएसए की आईडी बनाना आज की वीडियो में हम सीखेंगे और वो भी अपने मोबाइल के अंदर, जो कि एक वेरीफाइड तरीका होगा। तो अगर अभी तक आपके पास यूएसए बेस्ड आईडी नहीं है तो ये वीडियो देख के आपने यूएसए वाली आईडी बना लेनी है और उसके बाद अपना पेज फेसबुक से मोनेटाइज करवा लेना है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको आपने एक लाइक जरूर करना है, चैनल पर नए हैं तो आपने सब्सक्राइब कर लेना है। बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
दोस्तों सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। जैसे आप प्ले स्टोर ओपन करेंगे तो आपने वहाँ पे सर्च करना है ब्राउज़र VPN। तो आपने इस VPN को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे आप इसका लोगो भी देख रहे हैं और आप इसका इंटरफेस भी देख रहे हैं। तो सिंपल आपने यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर लेना है। अब इसका फ़ायदा यह है कि ये फ्री है और यहाँ पे इसकी जो मतलब क्वालिटी है ना वो बहुत ही अच्छी है, मतलब ये लोकेशन डिस्टर्ब नहीं करता। उसके बाद आपने क्या करना है, दूसरी चीज़ जो आपने इंस्टॉल करनी है वो आपने करनी है फेसबुक लाइट। अब आपने फेसबुक लाइट को ही यूज़ करना है, आपने जो फेसबुक की ओरिजिनल ऐप है उसको यूज़ नहीं करना। तो जैसे ही ये इंस्टॉल हो जाती है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये दोनों मैंने इंस्टॉल पे लगा दिए हैं। तो इसी तरीके से आपने इनको इंस्टॉल कर लेना है। USA ID बनाने के लिए ये ज़रूरी है। तो ये देखें, ये दोनों एप्लीकेशन मैंने अभी आपके सामने मतलब इंस्टॉल कर ली है। अब मैं इनको ओपन करूँगा। तो ओपन करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि सबसे पहले आपने VPN को ओपन करना है, फेसबुक लाइट को ओपन नहीं करना, ठीक है। अगर आपके मोबाइल में दूसरी फेसबुक है तो आपने उसको डिलीट कर देना है। यहाँ पे सबसे पहले आप आएंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले यहाँ पे ये देखें, ये इसकी लोकेशन नेदरलैंड शो हो रही है। उसके बाद आपने इसको चेंज करना है। अब जैसे ही आप इसके ऊपर टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको नीचे एक USA United state की लोकेशन यहाँ पे शो हो रही होगी, तो आपने इसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप इसको सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे ऊपर कुछ इस तरह का यूनाइटेड स्टेट आ जाएगा और नीचे ये कह रहा है कि यहाँ से आपने इसको ऑन करना है, तो आपने यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। तो जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे तो आपका ये मतलब कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। ये आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आपने इसको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद यहाँ पे ये देखें, ये हमारा कनेक्ट हो चुका है। अब आपने क्या करना है, आपने वापस आना है और वापस आने के बाद आपने अपनी फेसबुक लाइट ओपन कर लेनी है, ठीक है, जो कि यहाँ पे हमने अभी डाउनलोड की है। तो जैसे ही मैं यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ तो मेरे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे ये कहेगा कि आप फेसबुक पे न्यू हैं, आपने इसको ज्वाइन करना है, तो आपने सिंपल क्या कर देना है, नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप इसको नेक्स्ट करेंगे तो आपके सामने ये यूजर नेम मांगेगा। अब यूजर नेम आपने पाकिस्तानी नहीं देना, किसी गोरे का नाम देना है। वो कैसे निकालना है, आपने सिंपल गूगल पे आ जाना है। यहाँ पे आपने सर्च करना है रैंडम नाम या रैंडम डिटेल जनरेटर, तो आपके सामने एक वेबसाइट आ जाएगी जो कि कुछ इस तरह से होगी। यहाँ पे ये देखें, आपके सामने एक रेड कलर की वेबसाइट आ गई है।
आपने पहली वेबसाइट को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे बहुत मज़ेदार चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे ये चेक करें, सबसे पहले तो वो आपको कह रहा है कि तीन ऑप्शन है आपके पास, इन तीनों में से अगर आप कोई सिलेक्ट करना चाहें तो आप इसको कर सकते हैं। सबसे पहले ये रैंडम है, ठीक है, उसके बाद अफ्रीकन और नीचे आपको कंट्री मतलब लोकेशन शो हो रही है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले रैंडम पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने मेल वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अगर आप फीमेल के नाम से बनाने चाहते हैं तो फीमेल सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे कोई एक कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है जो कि इंग्लिश या गोरों की कंट्री आपको लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल आपने कोई जर्मन वगैरह सेलेक्ट कर लेना है या फ्रेंच वगैरह सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपको लगे, ठीक है। तो ये करने के बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे एक जनरेट का रेड कलर का आपको ऑप्शन नजर आ रहा है, यहाँ पे आपने जनरेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये देखिए ये जनरेट होके आ जाएगी एक मुकम्मल इन्फॉर्मेशन। अब ये वाली है ना, ये फेक है और ये मतलब एग्जिस्ट ही नहीं करती इस दुनिया में, ठीक है। तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं एज ए कॉपीराइट फ्री। तो सिंपल आपने इस नाम को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपने अपना फेसबुक लाइट वाला ऐप ओपन कर लेना है जो कि हमने अभी अभी ओपन किया है। तो यहाँ पे ये देखिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद अब यहाँ पे आपने वो नाम पेस्ट करना है। अब नाम पेस्ट करते वक्त आपने इसको दो हिस्सों में मतलब पेस्ट करना है। सबसे पहला हिस्सा डाल के मतलब आपने जो सेकंड वाला नाम है ना वो आपने रिमूव कर देना है, वो दूसरे बॉक्स में आपने पेस्ट करना है, ठीक है, जैसे कि मैं आपके सामने कर रहा हूँ, ठीक है। कुछ इस तरह से आपने नाम को दो हिस्सों में इन दोनों बॉक्सों में फिल कर देना है। उसके बाद आपने इसको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपने इसको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद अब यहाँ पे ये आपको मतलब फ़ोन नंबर और ईमेल मांग रहा है। अब याद रहे आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे सिंपल ईमेल पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो फ़ोन नंबर है ना वो आपने स्किप कर देना है, ठीक है। ईमेल पे क्लिक करेंगे ना तो ये आपसे फ़ोन नंबर नहीं मांगेगा। अगर आपके पास यूएसए का फ़ोन नंबर है तो आपने यहाँ पे डाल देना है, अदरवाइज आपने ईमेल ही सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं ईमेल को सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि हम ईमेल पे आईडी बनाने जा रहे हैं, क्योंकि हमारे पास मतलब यूएसए का फ़ोन नंबर नहीं है। तो अगर आप गलती से ईमेल की जगह फ़ोन नंबर सेलेक्ट करते हैं ना तो आपकी आईडी नहीं बनेगी। तो सिंपल यहाँ पे आने के बाद ये देखें पहले ही हमारा जीमेल आ चुका है। आपने इस जीमेल को ख़त्म करना है। अगर आपके पास ओरिजिनल जीमेल है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो मैं टेम्प मेल को यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ये देखें जैसे ही मैं टेम्प मेल मतलब गूगल पे सर्च करता हूँ तो मेरे सामने इस तरह की वेबसाइट आ जाएगी। आपने पहले ही वेबसाइट को ओपन कर लेना है। अब इस वेबसाइट का काम यह है कि यह टेम्परेरी हमें एक ईमेल प्रोवाइड कर रही है। यहाँ पे ये देखें इसने हमें ये प्रोवाइड किया हुआ है, हम इसको यूज़ कर सकते हैं और इसके ऊपर कोड भी ले सकते हैं। तो सिंपल मैं इसको कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद अपनी दोबारा उसी ऐप पे चला जाऊँगा और ऐप पे जाने के बाद यही ईमेल वहाँ पे पुट कर दूंगा और उसके बाद मुझे यहाँ पे ही वो वाला कोड रिसीव हो जाएगा जो कि फेसबुक वाले भेजते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखें यहाँ पे आने के बाद मैं इसको पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे मैं नेक्स्ट करूँगा। नेक्स्ट करने के बाद अब देखें यहाँ पे वो मुझसे डेट ऑफ बर्थ मांग रहे हैं, ठीक है। अब डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे कोई भी डाल सकते हैं क्योंकि बाद में वो आप चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जल्दी से हम डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेते हैं, मतलब 1/1/1994 या जो भी आप मतलब आपके माइंड में हो आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर देनी है।
एक चीज़ और मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि जो आईडीज़ कंफर्म हो जाती हैं फेसबुक की तरफ से, मतलब बन जाती हैं यूएसए की, उसकी आपने डेट ऑफ बर्थ लाजमी चेक करनी है। आगे चल के आपको मज़ीद समझा देता हूँ ताकि किसी भी परेशानी से बचने के लिए आप ईजिली मतलब इसके ऊपर काम कर सकें। तो ये देखें, ये यहाँ पे मैं डेट ऑफ बर्थ फिल कर रहा हूँ, ठीक है। सेम इसी तरीके से आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल कर लेनी है। कोशिश करेंगे डेट ऑफ बर्थ 1990 के मतलब नीचे नीचे ही हो, ठीक है। मतलब कम अज़ कम इस फेसबुक की आईडी की जो एज होनी चाहिए जो कि हम बना रहे हैं ना, वो 18 साल से ऊपर होनी चाहिए, तभी जाके आपको ये वाली मतलब एक अच्छी आईडी मिलेगी। उसके बाद आपने सिंपल इसको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपने मेल सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पे आपने अपना पासवर्ड पुट करके नेक्स्ट कर देना है। तो जैसे आप नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे साइन अप का ऑप्शन आ जाएगा, आपने यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप साइन अप पे क्लिक करेंगे तो जो आईडी हमने अभी बनाई हुई है ना, वो हमारी लॉगिन हो जाएगी कुछ इस तरह से। तो ये देखें, ये हमारी आईडी लॉगिन हो रही है। ये मतलब 1 से 2 मिनट भी लेगी क्योंकि हमारा वीपीएन कनेक्ट है, इसलिए ये थोड़ा सा स्लो वर्क कर रहा है। तो अब यहाँ पे ये देखें, जैसे हमने लॉगिन किया है ये डायरेक्ट हमें कोड पे लेके गया है। अब कोड हमें यहाँ पे आएगा टैब मेल पे। आपने यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है ना, तो ये देखें ये ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो रहा है। रिफ्रेश होने के बाद अब यहाँ पे ये देखें, ये हमें एक कोड यहाँ पे रिसीव हो चुका है जो कि फेसबुक की तरफ से है। तो ये देख लें, आपने क्या करना है, आपने इसको ओपन करना है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने पे आपको ये कोड नजर आ जाएगा। आपने सिंपल क्या करना है, आपने इसको कॉपी कर लेना है। तो यहाँ पे ये देखें ये कोड आ चुका है, हम इसको सिलेक्ट करेंगे, कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद अब इसको हम फेसबुक के लिए यूज़ कर सकते हैं। याद रहे कि ये टेम्परेरी होता है, आपने इसको परमानेंट यूज़ नहीं करना। अगर आप भूल गए हैं तो तब आपको ये दोबारा कोड नहीं देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम कोड पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद हम सिंपल इसको ओके कर देते हैं। तो ओके करने के बाद ये हमारा कोड एक्सेप्ट कर लेगी, ठीक है। और उसके बाद हमें लॉगिन दे देगी। तो ये देखिए इसने हमें लॉगिन दे दिया है। यहाँ पे ये कह रहा है कि आप अपनी मतलब प्रोफाइल वगैरह चेंज कर सकते हैं, मतलब जो भी लगाना चाहें। तो मैं आपको बोलूँगा कि आपने प्रोफाइल भी आपने यहाँ से गूगल से जनरेट करनी है। अब वो कैसे करनी है वो भी मैं आपको जनरेट करके दे देता हूँ। आपने सिंपल क्या करना है, आपने दोबारा क्रोम ब्राउजर के ऊपर आना है और यहाँ पे आपने फिर लिखना है रैंडम मतलब नेम एंड जनरेट या रैंडम पिक जनरेटर आपने लिख देना है। अब इसका ये होगा कि ये जो पिक हमें जनरेट करके देगा ना, वो भी बंदा इस दुनिया में नहीं है, ठीक है। मतलब वो भी इस दुनिया से एग्जिस्ट नहीं करता। हम उसकी पिक भी as a copyright free use कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख लें आपके सामने एक वेबसाइट आ चुकी है। ये सिर्फ और सिर्फ गोरों की पिक आपको जनरेट करके देगा। जैसे कि यहाँ पे इसने एक लड़की की पिक जनरेट करके दी हुई है, लेकिन हमें चाहिए अपनी मर्जी से। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मेल सेलेक्ट करेंगे, एज 20 से 25 साल की मतलब सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे कोई भी कलर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, मतलब जिस कलर की मतलब आपको पिक चाहिए। तो यहाँ पे मैं व्हाइट सेलेक्ट कर लेना और उसके बाद मैं सिंपल यहाँ पे जनरेट पे क्लिक कर दूंगा। तो ये 2 से 3 सेकंड के बाद मुझे यहाँ पे एक नई पिक जनरेट करके दे देगा कुछ इस तरह से। तो मैं इसको क्या करूंगा, इसको ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद मैं इसको मतलब लॉन्ग प्रेस करूंगा ना इसके ऊपर, तो डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। तो ये देखिए आपने सिंपल इसको डाउनलोड कर लेना है। अब डाउनलोड करने के बाद आपने अपनी गैलरी के अंदर चले जाना है, ठीक है। गैलरी के अंदर जाने के बाद आपने इसको थोड़ी सी सेटिंग वेटिंग कर लेनी है। अगर एक आधा फिल्टर लगाए तो वो भी आप लगा सकते हैं। लेकिन आपने क्या करना, आपने यहाँ पे इसको क्रॉप लाजमी करना है। अब क्रॉप क्यों लाजमी करना है, इस पिक के ऊपर आपको थोड़ा सा ना मतलब कुछ नंबरिंग वगैरह आ रही है, I think कोई वेबसाइट का नाम है, तो आपने इसको क्रॉप कर लेना है, ठीक है। तो क्रॉप करने के बाद आपने इसको सेव कर लेना है, तो कुछ इस तरीके से आपकी पिक सेव हो जाएगी। अब आपने क्या करना है, आपने वापस फेसबुक पे आना है। फेसबुक पे आने के बाद आपने क्या करना है, आपने यहाँ से लगा लेनी है। अगर यहाँ से फिल वक्त ना लगे तो आपने इसको स्किप कर देना है, क्योंकि नेक्स्ट पार्ट में हम इसको लगा सकते हैं। बाज़ औक़ात यहाँ पे आपका VPN connect होता है तो ये यहाँ से आपकी गैलरी वगैरह में एक्सेस नहीं करती, तो आपने परेशान नहीं होना, मैं आपके सामने लगा के दिखाऊंगा। उसके बाद आपने इसको भी स्किप कर देना है। स्किप करने के बाद अभी तक हमारी आईडी नहीं बनी, जिनको लगता है ना कि ये हमारी आईडी बन गई है, तो ये अभी तक मतलब वो वीडियो स्किप करके ना जाएं, क्योंकि अभी मेन पार्ट आने वाला है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसकी प्रोफाइल अपडेट कर देंगे, कुछ इस तरह से ये हमने अपडेट कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ से एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन नजर आ रहा है, मैं उसको हाईलाइट भी कर देता हूँ। यहाँ पे ये देखें कुछ इस तरह से ना आपको प्रोफाइल मतलब एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन नजर आ रहा है, तो आपने इसको एडिट कर लेना है। एडिट करने के बाद अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ ज़रूरी चीज़ें जो कि 100% आपने करनी है, अगर नहीं करेंगे तो आपकी लोकेशन कंफर्म नहीं होगी। ये देखें यहाँ पे इंट्रो वाले सेक्शन में ना आपको 4-5 ऑप्शनें नज़र आ रही हैं, जिनमें आपकी सिटी है, वर्क प्लेस है, स्कूल है, होम टाउन है और रिलेशन स्टेटस है। तो आपने इनको अपडेट करना है। वो कैसे करना है, अभी हमने मतलब जो रैंडम मतलब डिटेल जहाँ पे जनरेट की थी ना, आपने वहाँ पे चले जाना है। वहाँ पे जाने के बाद आपने नाम के नीचे उसका एड्रेस वगैरह आ रहा है, आपने सिंपल ये वाला एड्रेस कॉपी कर लेना है। अब ये वाला फेक एड्रेस है, हम इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने नीचे एडिट your about पे क्लिक कर देना है। सबसे नीचे ये देखें, जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे ये हमने जो अभी अभी ईमेल जनरेट की है वो भी आपके सामने आ रही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको दो ऑप्शनें आ रही हैं, होम टाउन और करंट सिटी की। आपने करंट सिटी पे क्लिक कर देना है, तो ये देखें ये ऑटोमेटिकली आपके पास वर्जीनिया की लोकेशन शो कर रहा है। तो आपने सिंपल उसको सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपने इसको सेव कर देना है। तो सेव करने के बाद आपकी ये प्रोफाइल पे शो होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको हाईलाइट भी करके दिखा देता हूँ कि ये वर्जीनिया की लोकेशन शो करवा रहा है, जो कि अमेरिका का एक शहर है। उसके बाद आपने ऐड होम टाउन पे क्लिक करना है और जो एड्रेस आपने वहां से कॉपी किया होगा यहाँ पे पेस्ट कर देना है। अब ये एड्रेस हमें शो नहीं हो रहा, तो थोड़ी सी एडिटिंग आपने यहाँ पे करनी है। जो आपको वर्ड्स है ना वो आपने यहाँ से ख़त्म कर देने हैं, स्टार्ट से भी और एंड से भी। और लास्ट में जो छोटा सा होम टाउन का मतलब ऑप्शन नजर आ रहा है ना, आपने सिंपल इसको थोड़ा सा रिमूव करके आपने सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे, ये देखें आपके सामने ये वाली लोकेशन भी आ गई है। आपने इसको भी सिलेक्ट करके सेव कर देना है। जैसे आप इसको सेव करेंगे तो आपका ये भी आपकी प्रोफाइल पे शो होना स्टार्ट हो जाएगा। आप मतलब इन दोनों को पब्लिक रहने देना है, ठीक है। अब पब्लिक रहने का मकसद ये है कि लोगों को पता चले कि ये यूएसए का बंदा है और यूएसए में रहता है। उसके बाद आपने यहाँ पे मतलब दूसरी सारी डिटेल भी फिल कर लेनी है। यहाँ पे ये देखें मैंने यूएसए लिखा है, तो आपने यूएसए न्यूज़ या कोई भी ऐसी लोकेशन सर्च कर लेनी है जो कि यूएसए बेस हो, जिससे लगे कि मतलब फेसबुक हमारी इस आईडी को ईजिली मतलब कंफर्म करें कि ये यूएसए बेस ही आईडी है। तो ये चीज़ें आपने लाजमी करनी है। जो बंदे इसको नहीं करते बेसिक वजह से वो बंदे फेसबुक की सही आईडी क्रिएट नहीं कर सकते। अब यहाँ पे आ जाते हैं थोड़ा सा बेसिक इन्फॉर्मेशन पे, जो कि आपने लाजमी करना है। अब ये वाली जो डेट ऑफ बर्थ है ना, इसको आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं। अगर आप एडिट नहीं करना चाहते तो आपने इसको हमेशा याद रखना है। आप चाहें तो इसको स्क्रीनशॉट भी ले लें ताकि कल को अगर हमारी आईडी डिसेबल होती है तो हम उसको रिकवर कर सकते हैं। अब इतना काम करने के बाद आपने चंद इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है जिसकी वजह से फेसबुक आईडी कंफर्म हो जाएगी, आपकी वेरीफाई हो जाएगी। अब वो क्या करनी है, आपने सिंपल अपनी सेटिंग पे आना है, जहाँ पे आपको फेसबुक की ये सेटिंग मिलती है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले आपको पर्सनल एंड अकाउंट इन्फॉर्मेशन, उसके बाद पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाला ऑप्शन मिल रहा है, तो आपने पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आने के बाद मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ कि यहाँ पे हमारी लोकेशन जो अभी शो हो रही है, जहाँ पे हम एक्टिव मतलब बैठे हुए हैं ना, जहाँ पे हम लॉगिन बैठे हुए हैं, तो यहाँ पे आप चेक कर लें कि हमारी जो यूएसए ही लोकेशन शो हो रही है आपके सामने। अभी मैंने सिर्फ और वीपीएन लगाया, यहाँ पे आप चेक कर लें एक्टिव now का ऑप्शन आपके सामने है। तो इस तरीके से आपने इसके ऊपर आईडी बनानी है, लेकिन अभी ये कंफर्म नहीं हुई, आपने गलती नहीं करनी कि यहाँ से वीडियो छोड़ के जाए, आपने अगले स्टेप भी देख लेने हैं ताकि आपकी ये आईडी पक्की हो जाए, ठीक है। वो कैसे, यहाँ पे आपने एक तो इसका पासवर्ड अपनी तरह से एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रख लेना है, दूसरा यह है कि आपने इसको टू फैक्टर कर लेना है, चाहे आप कोई ऑथेंटिकेटर यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप कोई जीमेल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फ़ोन नंबर आपने अभी पाकिस्तानी यूज़ नहीं करना जब तक इसकी प्राइमरी लोकेशन कंफर्म ना हो जाए। अब प्राइमरी लोकेशन क्या होती है वो भी मैं आपको शो करवा देता हूँ। सबसे पहले तो आपने इसकी लैंग्वेज लाजमी इंग्लिश कर लेनी है, ठीक है। यहाँ पे लैंग्वेज पे क्लिक करेंगे, इंग्लिश का ऑप्शन आ रहा है, आपने इसको सिलेक्ट करके सेव कर देना है, तो ये ऑटोमेटिकली इंग्लिश हो जाएगी। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपने क्या करना है, एक्सेस your information पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। यहाँ पे ये देखें, ये आपकी रिसेंटली एक्टिविटी भी आ जाएगी, आपकी लैंग्वेज भी आ जाएगी और आपकी लॉगिन इन्फॉर्मेशन भी आ जाएगी। तो लॉगिन इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक लोकेशन का ऑप्शन नजर आएगा, आपने लोकेशन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ये देखें, यहाँ पे जो हमारी प्राइमरी लोकेशन है ना, यहाँ से पता चलेगा कि ये आईडी फेसबुक की हमारी यूएसए की बनी है कि नहीं। तो जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये देख लें, ये हमारी जो अभी प्राइमरी लोकेशन है ना, वो अभी अननाउन शो कर रहा है। यहाँ पे आप चेक कर लें कि अननाउन लिखा हुआ है, अभी इसको कंफर्म नहीं हो रहा कि ये बंदा फेसबुक पे जो काम कर रहा है या फेसबुक की आईडी बना रहा है या यूएसए बेस है या किसी और बेस है। तो इसको कंफर्म करवाने के लिए आपने क्या करना है, आपने होम पेज पे आ जाना है। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे आपने डेली की 2 से 3 पोस्टें करनी है वीपीएन को कनेक्ट करके। जब भी आपने इस आईडी को लॉगिन करना है, जब भी आपने इस आईडी पे काम करना है, हमेशा आपने वीपीएन को एक्टिव करके करना है, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले आपने पोस्ट पे क्लिक करना है और चेक इन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही चेक इन पे क्लिक करेंगे ये ऑटोमेटिकली आपको लोकेशन शो करवाना स्टार्ट कर देगा, जो कि वीपीएन का कमाल है, ठीक है। अब यहाँ पे आप कोई भी लोकेशन सेलेक्ट कर लें, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे लॉस एंजलिस की या कैलिफोर्निया की या न्यूयॉर्क की मतलब लोकेशन सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये देखें, ये हमारी लोकेशन आ गई है। आपने सिंपल यहाँ पे कुछ भी लिख देना है, हेलो लिख दें, हाय लिख दें, अस्सलाम वालेकुम लिख दें या कुछ भी लिख दें।
आपने ये चीज़ लाजमी करनी है डेली बेस पे 2 से 3 दफ़ा, ठीक है। अब जैसे कि ये हमने लिख दिया, उसके बाद सिंपल आपने क्या करना है, नीचे आपको पोस्ट का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपने इसको पोस्ट कर देनी है। अब जैसे ये पोस्ट आपकी हो जाएगी ना तो आपकी लोकेशन चेक इन हो जाएगी। फेसबुक आपकी लोकेशन चेक इन कर सकता है। यहाँ पे आपको नीचे मैं आपको रिफ्रेश करके भी दिखा देता हूँ कि हमारी जो लोकेशन है ना वो हाईलाइट होकर यहाँ पे नज़र आ रही है। ये देख लें, लॉस एंजलिस हमारी मतलब अभी की जो लोकेशन है ना वो शो होके आ रही है। तो ये चेक इन आपने ज़रूर करनी है, ठीक है। इससे आईडी स्ट्रॉन्ग और आपकी कंफर्म जल्दी हो जाएगी। वैसे आपको 5 से 7 दिन लगेंगे इस तरह की अपनी प्राइमरी लोकेशन को कंफर्म करवाते हुए, अगर आप डेली बेस पे चेक इन करते हैं और जो भी पोस्ट आप करते हैं वो VPN लगा के करते हैं। अब लास्ट में एक प्रो टिप आपको दे दूं, जब भी आपने इस आईडी पे काम नहीं करना, आपने यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक करके अपनी फेसबुक आईडी की मतलब यहाँ से लॉग आउट कर देना है। लॉग आउट करने के बाद आपने अपने मतलब VPN के अंदर आ जाना है। VPN के अंदर आने के बाद आपने यहाँ पे इसको भी ऑफ कर देना है। याद रहे कि जब भी आपने ये फेसबुक की आईडी ऑन करनी है, आपने हमेशा VPN on करके करनी है। आपने पाकिस्तानी IP पे ये लोकेशन में ऑन नहीं करनी। चाहे आप इसके ऊपर काम करना चाहते हैं या कोई अपलोडिंग करना चाहते हैं, तब भी आपने VPN को ऑन रखना है, आपने VPN को ऑफ नहीं करना। और जब आपने काम कर लेना है तो आपने आईडी को लॉग आउट कर देना है। उसके बाद चाहे VPN of कर दें, कोई मसला नहीं है। फिर जब नेक्स्ट टाइम आपने लॉगिन करनी है तब आपने VPN को ज़रूर ऑन करना है। उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आई है, आप इजीली अपनी USA ID बना सकेंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपने भाई को दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।